नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। अभी हम मौजूद हैं Delhi के ITO स्थित सुरजीत भवन में, जहां पर एक जनसुनवाई रखी गई है। जनसुनवाई किस चीज़ की? जनसुनवाई पिछले कुछ महीनों में जिस तरीके से G20 summit के नाम पर लाखों की आबादी को बेदखल किया जा रहा है, सिर्फ ये राजधानी में नहीं, देश के तमाम शहरों में, जिन शहरों में G20 summit होने हैं उसके नाम पे, शहरों के सौंदर्यीकरण के नाम पे लोगों को अपने घरों से बेदखल किया जा रहा है। उस बेदखली और जिसको डिमोलिशन सरकार अतिक्रमण बता रही है, लेकिन वो उसमें रहने वाले लाखों मजदूरों के पास पुनर्वास के नाम पे सरकार के पास कोई योजना नहीं है और वो सारे लाखों लोग बेघर होने को मजबूर हैं। अभी हालिया एक रिपोर्ट आई जिसमें बताया गया पिछले 2 महीनों में राजधानी में सिर्फ 2 लाख से अधिक लोगों को बेघर किया गया है सरकार के द्वारा, जबकि हमें याद है सरकारों का वादा चुनावी दौर में होता है, जो जहाँ झुग्गी वहीं मकान। लेकिन आज के हम देख रहे हैं जहाँ उनके झुग्गी है, मकान देने की दूर की बात, जहाँ उनकी झुग्गियाँ हैं, झुग्गियों को भी हटाया जा रहा है। इसी को लेकर एक जनसुनवाई है जिसमें वकील, पत्रकार और शहरों के निर्माण से लगे लोग, मजदूर और उसके अलावा जो पूर्व महापौर हैं, जो सरकारी नीतियों को समझते हैं, किस तरह से काम होता है उसके बारे में एक पब्लिक सुनवाई रखी गई है, जन सुनवाई। इस सुनवाई में सारे लोग अपनी बातें कर रहे हैं। उसमें क्या क्या जो जूरी के तौर पर पूर्व पत्रकार, सिविल सेवा अधिकारी, पूर्व महापौर, वकील सब शामिल हैं। इन्होंने लोगों की सुनवाई सुनी है, जो उनकी आत्मकथाएं उनको सुनी है। उसके बाद इन्होंने एक अपना, इनकी क्या राय बनी है, क्या समझ है, इसको लेकर हमने इनसे बात करी है। इसके अलावा जो पीड़ित जो इस जन सुनवाई में शामिल होना है तो उनसे भी बात की है। सुनिए उन्होंने क्या कहा है और ये सारी जो G20 के नाम पे तोड़फोड़ चल रही है पूरे देश भर में, इसको लेकर इनकी क्या समझ है और इन आगे का रास्ता इन लोगों का क्या होगा और इस सुनवाई में उन्होंने क्या अपनी चर्चा की है।
मैं बेला स्टेट में रहती हूँ। बेला स्टेट मूलचंद बस्ती राजघाट के पीछे है। वहाँ पे हम लोगों के घर, खेतीबाड़ी सारा था। अंग्रेज़ों के ज़माने से हमारे लोग वहाँ रहते आए हैं, जो हमारे पूर्वज हैं, जो 4-5 पीढ़ी हमारी वहाँ बीत चुकी है और खेतीबाड़ी करते रहे और अपना जीवन व्यापन करते रहे। लेकिन अब अचानक से DDA आ जाती है। कॉमनवेल्थ का गेम जो 2010 में हुआ, 2012 में हुआ था शायद, लेकिन उसी टाइम पे मतलब धीरे धीरे इन्होंने क्या किया, फिर हमारी ज़मीन को हथियाने का काम शुरू कर दिया। केस वेस किया हम लोगों ने, कोर्ट में हमारी कोई सुनवाई नहीं की गई। हम लोगों के जो कागज़ है 1913 से हैं, जो रसीदें, जो लगान जमा किया था वो सारे हमारे पास हैं। हम कोर्ट में भी गए, जबकि कोर्ट में कहा जाता है कि मतलब सबूत के तौर पे जीता जाता है ना भाई, जिसके अगर मेरे पास सबूत है प्रूफ करो। हमने प्रूफ किया, लेकिन उसके बावजूद हमारे कागज़ को रद्दी समझकर कूड़ेदान में डाला जाता, कहा जाता कि किसी काम के नहीं, डाल दो इसे कूड़े में। वहाँ से हमें हरा दिया गया। उसके बाद क्या नाम है, हम लोगों के घर तोड़े गए। अभी पिछले साल भी 24 मई 2022 में हमारे घर तोड़े। जब हमने रोकने की कोशिश की, हम पूरी लेडीज़ों ने पूरी ताकत लगाई रोकने के लिए, तो हम पे प्रशासन इतनी बुरी तरह से हावी हुआ कि लेडीज़ को तो हैंडल कर सकती है, लेकिन जो फौजी भाई आते हैं हम लोगों की रक्षा करने के लिए, जो रहते हैं देश की रक्षा करते हैं, वो फौजी भाई लेडीज़ों पे इतनी बुरी तरह से डंडा बजाया उन्होंने, घसीटा है ना, बड़ी बूढ़ी बच्चे किसी को नहीं देखा गया, सब पे बुरी तरह से डंडा बजाया गया। वो अत्याचार हमने सहा और हम फिर भी हमने ये कहा हम ये जगह नहीं छोड़ेंगे, चाहे कुछ भी हो, जब तक हमें कहीं बसा नहीं दोगे। आपको हमारी जगह चाहिए, आप हमारी अरबों खरबों की जगह ले रहे हो, क्या हमें एक कोना रहने के लिए नहीं दे सकते?
देखिए, मुझे लगता है कि हमारी सरकार, जो वर्तमान सरकार है, वो खुला युद्ध देश के मुसलमानों के साथ हो रहा है और देश के जो प्रगतिशील लोग हैं, जो संविधान के को उठा के खड़े हैं। लेकिन एक तीसरा शत्रु भी है सरकार का, और वो है देश के कामकाजी गरीब मजदूर। हमने नोटबंदी की, लॉकडाउन किए, पर अब ये पूरा जो अभियान चल रहा है, ये सब उनको उनके बराबर के हक सरकार हमारी पहचान नहीं रही है। और सिर्फ प्रधानमंत्री आवास योजना जैसी छोटी योजनाओं से इसका हल नहीं निकल सकता। जब आप शहर का मास्टर प्लान बनाते हैं तो ये आप बहुत इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, गणना कर सकते हैं कि कितने कामकाजी मजदूर परिवार इस शहर में आएंगे, वो रहेंगे कहाँ। तो जब आप मध्यम वर्ग के लिए, अमीर वर्ग के लिए, मॉल्स के लिए, सुपर हाईवेज़ के लिए, सबके लिए आप प्लानिंग कर रहे हैं, तो गरीब आवास के लिए क्यों नहीं कर रहे हैं? और ये मैं कोई विचित्र बात तो कर नहीं रहा हूँ, मैं दुनिया के बहुत शहरों में जाता हूँ जिसमें सोशल हाउसिंग जिसको कहते हैं कि सरकार की ही जिम्मेदारी, ये मुनाफे पे चलने वाले बड़े बिल्डर्स कभी भी गरीब के लिए आयोजन नहीं करेंगे। सरकार की जिम्मेदारी है कि, और रेंटल हाउसिंग जो किराए पे, सामान्य किराए पे सब मजदूर, जितने मजदूर हैं, अब उनके लिए व्यवस्था करें, ये सरकार की जिम्मेदारी है। और जब सरकार नहीं कर रही, उसका अंजाम ये है कि लोग इस हालत में जी रहे हैं। अब उससे भी आप बहुत क्रूरता के साथ उनको अलग कर रहे हैं।
जिस तरह हमारे सरकार, जो केंद्र की सरकार हो या इवन राज्य सरकारें या इवन जो शहर की सरकारें हैं, वो अपनी गुर्बत को ढकना चाहती है। और लोग कह रहे हैं कि पहले नारा होता था गरीबी हटाओ, अभी गरीब को हटाओ और छिपाओ। हालांकि पहले भी बहुत गरीबी हटाओ का नहीं था, पहले भी बहुत सारे स्लम्स की इविक्शन हुई है। तो अभी तो पूरा छुपाने वाली बात हो रही है। जैसे बॉम्बे में कहा गया कि पूरा एक दीवार लगा दी, लोहे की दीवार लगाई। इसी तरह से अलग अलग शहरों में अलग अलग कहानियाँ हैं। तो ये तरीका सही नहीं है, ये बात साफ है। और CPR की एक स्टडी है जिसके अनुसार 2 लाख एविक्शंस हर साल होती हैं हिंदुस्तान में। क्योंकि शहर में तो लोग आ रहे हैं, लोग आएंगे भी, और शहर की जो व्यवस्था है वो व्यवस्था आज जो ज़रूरत है, क्योंकि पूरी दुनिया जो है वो माइग्रेंट्स के दम पर बनी है। पूरी दुनिया में यहाँ से हमारे माइग्रेंट लेकर इंग्लैंड बसाया गया, इसी तरह से हर जगह माइग्रेंट के आधार पर ही दुनिया बनी है। अभी वो वहाँ के पूरे जुड़े हुए हैं, लेकिन शहर की जिस तरह से व्यवस्था कायम हुई है उसमें ना तो उनके लिए घर का व्यवस्था दी गई है, और साथ में जो अपना रेडी फड़ी जिसको हम बोलते हैं स्ट्रीट वेंडर्स एक्ट के बावजूद बहुत सारे किस्से हमने ऐसे सुने हैं जहाँ पर स्ट्रीट वेंडिंग एक्ट लागू हुआ है, टाउन वेंडिंग कमिटीज़ हैं, और उसके बावजूद, उनके पट्टे के बावजूद पुलिस की मिली भगत से उनको हटाया गया है। और कुछ जगह पर तो ऐसा हुआ है जहाँ पर हटाया गया लेकिन वापस बसाया भी नहीं गया है। और ज़्यादातर इसमें जो मार पड़ी है वो गरीब हैं, दलित हैं, मुस्लिम हैं, वो बहुत ही ज़्यादा हुआ है, सामने देखने को भी मिल रहा है। तो ये दरअसल जो आज डिमांड मुखरित रूप से आती है कि ये जो पूरा रीडेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं, ये जो मतलब पुनर्वास शहरों का, ये पुनर्वास दरअसल विस्थापन हो रहा है और ये G20 अपने आप में एक डिज़ास्टर बन के सामने आ रहा है। ये आपदा के रूप में देखने की बात है। अभी औरों को भी सुनना है, लेकिन ये अपनी गरीबी छुपा के महानता नहीं हो सकती है। जो हकीकत है वो हकीकत है, और उससे अच्छा होता कि सुना 1000 करोड़ रुपया गवर्नमेंट लगा रही है, 1000 करोड़ में अगर आवास बनते तो ज़्यादा अच्छे आवास बन सकते थे लोगों को।
तो पब्लिक हियरिंग जो है वो concerned citizens I mean organize किया है। So it's a coming together of many organizations in Delhi and outside, जो अलग अलग सिटीज़ में जो एविक्शंस, फोर्स्ड एविक्शंस देखा है और उसके ऊपर लोग काम कर रहे हैं, उसको देखते हुए कि ये लगा कि it requires to kind of put together a public hearing. This time this is done in the name of G20 events, which is happening around the country, but we can't kind of look this in isolation from the other evictions which is happening all the time in the name of beautification, in the name of road widening, in the name of whatever. I mean, they gave it different names, different times. This time it's G20. And we want to kind of look into what exactly is kind of happening, what is the depth of the issues, what's the spread of the issues, what are people's concerns. So this is a This is a hearing on that, public hearing on that.
Yeah, public hearing is very important because it is showing the world, because after all, G20 is not just an India issue. It is an issue that concerns the world. And if the world doesn't take note of what is happening, then I think we are living in a terrible world. What's happening really is that in the name of getting the country ready to welcome the guests who will come as part of the G20 process, what we are seeing is a huge injustice being perpetrated on people, ordinary people who have no recourse, who have no voice, who are trying to get a foothold on life. They're most vulnerable. They are the ones who are being most affected because their houses are being demolished, the places where they work are being demolished. If they are hawkers, their livelihood, possibility of having a livelihood is removed from them. And this is happening not just in one or two cities, but across the country, wherever there are G20, events happening. So, I mean, I'm glad that people are now raising their voices because, of course, G20, of course, we should welcome everyone to this wonderful country of ours. But if it is to cause such devastation in people's lives, I think we need to rethink the way it is being done.
मैं कश्मीरी गेट से आई हूँ, निगम बोध घाट से।
कैसे रहते हैं, क्या है आपके साथ, क्या हुआ, कैसे जुड़ गए, सारी कहानी बताइए।
मैं वहीं पर ही रहती हूँ। मुझे 20-22 साल हो गए रहते हुए। मेरे पास छोटी बच्ची है, मेरे हस्बैंड हैं और मैं हूँ। 20-22 साल से और आज से पहले जो G20 जो केस चल रहा है मुझे नहीं पता, लेकिन जो 40 सालों के बाद में, 40-45 साल के बाद में जो अब की बार जो G20 का जो केस चल रहा है, ये मैंने पहली बार देखा। लेकिन ऐसा गरीबों के साथ में नहीं होना चाहिए। कोई देखो, घर से तो कोई पैदा नहीं होता, ना ही मिट्टी से पैदा होता है, पैदा तो सब मम्मी से ही होते हैं ना। तो उस माँ को क्यों लात मार रहे हो? तो कम से कम उसको तो लाज, उसकी तो लाज करो। हमारे पास ना कोई नोटिस आया, ना किसी ने हमें बताया। मैं उस टाइम मालूम क्या नाश्ता कर रही थी, खाना खा रही थी मैं उस टाइम, जिस टाइम वो सारे इतने दुनिया भर के कमांडो आ गए, BSF वाले, झुग्गी झुग्गी तोड़ने वाले, हमें नहीं बताया गया था।
देखिए, मुझे लगता है कि हमने जो बहुत मुश्किल, बहुत दशकों बाद गरीब के हक में जो कानून बने हैं, उनका क्रियान्वयन बहुत कमज़ोरी से हो रहा है। जब हम लॉकडाउन हुआ तो हम लोग जब सुप्रीम कोर्ट हम कुछ लोग गए थे, हम कह रहे थे कि न्यूनतम मजदूरी हर एक मजदूर को मिलना चाहिए। गांव में कम से, अगर मान लीजिए सरकार मानती गांव में तो कम से कम NREG के कारण से एक सूची है कि मजदूर लोग कितने हैं, कौन हैं, उनके बैंक अकाउंट से। शहर में उनका मतलब सरकार की नज़र से वो पूरी तरह से ओझल है, उनका रजिस्ट्रेशन तक नहीं है। तो कानून कहता है कि हर मजदूर का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, बट नहीं हो रहा है। जब आप आंकड़े देखते हैं तो इतना मतलब हास्यप्रद है जितनी कम संख्या में। तो सरकार, और हम सोचे कि लॉकडाउन के बाद जो मजदूरों की जो हालात देश के सामने आई कि कुछ तो कम से कम थोड़ा बहुत तो वो बेहतर हक के कानून मजदूरों के लिए बनाएंगे, लेकिन उल्टा हुआ है कि जो थोड़े बहुत भी सुरक्षा थी कानून में, वो भी इसको ख़त्म करने की योजना सरकार की है। तो कानून मैंने देखा है कि कानून, गरीब के हक में कानून का क्रियान्वयन तब होगा जब समाज में तैयारी होगी, एक समझ होगी, खास करके मध्यम वर्ग और अमीर वर्ग में, कि वो भी हक रखते हैं। वो हम आज ऐसे अपने देश में ऐसे रह रहे हैं जहाँ गरीब, खास करके शहरी गरीब को हक के साथ जीने की तैयारी नहीं है।
Going forward, we have planned many other things, including public hearings in other places, in other cities. We haven't kind of finally decided, and that's the reason we are not announcing it as of now. This is not going to be just an event. We certainly want to kind of bring out a report on this and share with all concerned people to kind of highlight these issues, including human rights organizations and other human rights bodies wherever we can kind of submit this thing. So this is not just an event. We want to kind of take it forward to whatever possible way that we can.